हेलो दोस्तों, welcome to the Kanika's food recipe. आज हम बनाएंगे कुरकुरी til की पपड़ी। ये बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होती है, बहुत ही healthy है ये सेहत के लिए, क्योंकि ये til से बनी हुई होती है। और ख़ास बात ये कि ये रेसिपी बनने में सिर्फ 10 मिनट लगते हैं और इसे दो सामग्री से बनाएंगे, til और चीनी से। तो चलिए देखते हैं इस रेसिपी में आगे की प्रोसेस कि कैसे ये til की पपड़ी बनकर तैयार होती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो til की पपड़ी बनाने के लिए हम लेंगे एक कटोरी til. जरूरत के अनुसार आप til की क्वांटिटी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो ये मैंने सफ़ेद til का इस्तेमाल किया है, या फिर आपके पास जो घर में til अवेलेबल है उसका इस्तेमाल करें। til को अच्छे से साफ करेंगे और जो til में से खराब दाने हैं उनको हटा देंगे। तो इस तरीके से आपको til को साफ करके लेना है ताकि कोई किरकिर वगैरह इसमें नहीं आए। तो अब til को अच्छे से रोस्ट करेंगे, इसे ड्राई रोस्ट ही करना है। तो जब इसमें से चटक चटक की आवाज़ आने लग जाए तब ये til सिक कर तैयार हो जाएंगे। ज़्यादा इनको नहीं भूनना, बस हल्का हल्का सा कलर ही चेंज करना है, नहीं तो ये कड़वे हो जाएंगे और हमारी पपड़ी कड़ी बनकर तैयार होगी। और ये सारी प्रोसेस धीमी आंच पर ही करें। तो चलिए ये हमारे सारे til सिक कर तैयार हो गए हैं। तो अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब एक प्लेट लेंगे और उसे घी से अच्छे से ग्रीस कर देंगे ताकि जब इसके ऊपर बैटर डाले तो वो इसके चिपके नहीं। आप चाहे तो कैसे भी प्लेट ले सकते हैं। और ये प्रोसेस हमें पपड़ी बनाने से पहले ही करनी है ताकि जब बैटर इसके ऊपर डाले तो बैटर गाढ़ा ना हो। जल्दी से इस पे बैटर डाल देंगे और उसे फैला देंगे। तो चलिए बनाते हैं। दोबारा से एक कढ़ाई लेंगे और सेम कटोरी से नाप कर एक कटोरी चीनी लेंगे। जितना हमने til का इस्तेमाल किया था उतनी ही हम यहाँ पर चीनी का इस्तेमाल करेंगे। आप चाहे तो चीनी की क्वांटिटी ज़्यादा भी कर सकते हैं अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है। तो मैं एक कटोरी चीनी ले रही हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, चीनी धीरे धीरे मेल्ट होना चालू हो गई है। चीनी को हमें धीमी आंच पर ही पकाना है, ज़्यादा हाई फ्लेम इसकी ना करें। और मैंने यहाँ पर पानी का इस्तेमाल नहीं किया है, बस ये मेल्ट हो जाएगी जब इसके अंदर हम til डाल देंगे। उससे पहले इसमें एक चम्मच घी डालेंगे। घी से इसमें बहुत ही अच्छी शाइनिंग आएगी। और अब जो til हमने रोस्ट करके रखे थे वो सारे इसमें डाल देंगे। फटाफट से इसको मिक्स करेंगे और इसे ज़्यादा ठंडा नहीं होने देंगे, बस इसे जल्दी से मिक्स करें और प्लेट में डालें। तो देखिए हमने पहले से ही प्लेट पे घी लगा के तैयार करके रखा था और फटाफट से इस मिश्रण को इसके अंदर डाल देंगे ताकि ये गाढ़ा नहीं हो। तो देखिए मैंने सारा मिश्रण डाल दिया है। अब एक कड़छी की सहायता से इसे अच्छे से फैला देंगे। तो एक कड़छी लेंगे और इसे अच्छे से फैला देंगे।
जल्दी जल्दी हाथ चलाते हुए इस मिश्रण को फैला देना है, नहीं तो मिश्रण ठंडा होने लग जाएगा और फिर ये फैलेगा नहीं और इस शेप में नहीं आ पाएगा। तो देखिए मैंने ये प्रोसेस कितनी जल्दी से किया है। तो देखिए सारा मिश्रण तैयार हो गया है। अब इसे आधे घंटे के लिए रख देंगे। उससे पहले इसमें कट लगाएंगे जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, ताकि बाद में ये टूटने में आसानी हो। तो देखिए एक चाकू की सहायता से इस तरीके से कट लगा ले। आप चाहे तो इसे काजू की कतली काटते उस शेप में भी इसे कट लगा सकते हैं। आधे घंटे बाद में हम देखेंगे ये अच्छे से सेट हो गया है। तो एक चाकू की नोक से इसे थोड़ा सा ऊपर की तरफ प्रेस करेंगे। प्रेस करते ही ये आसानी से निकल जाएगी और टूट भी गई तो कोई बात नहीं, वैसे भी इसे खाना ही तो है। अब इसे छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लेंगे जहाँ पर हमें कट मार्क लगाए थे। तो देखिए कितनी क्रिस्पी सुपर टेस्ट ये til की पपड़ी बनकर तैयार हुई है। कितनी अच्छी घी से इसमें साइन नहीं है। तो दोस्तों मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे ऐसी और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।